दोस्तों आज हम रिव्यू करने वाले हैं UI 5.9 के 26S वर्जन को LMAX 2 के लिए तो आज आप इस वीडियो को पूरा देखेगा और इस रोम के बारे में बताने वाले हैं मेरे दोस्त शिवांश तो मेरा ना में दानिश आप देखरें हैं Technology Island, so let's get started Hello friends, मैंना मैं सिवांस और आज किस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं सबसे पहले धन्यवाद करने चाहूंगा दानिश भाई को जो उन्होंने अपने चैनल में मुझे फीचर किया है Technology Island पे तो उनका सबसे पहले बाद धन्यवाद और इस वीडियो में मैं आप से LMAX 2 क काड़ में बात करने वाला LMAX 2 के Custom UI, Custom UI नहीं उनका ही UI,EUI का सबसे latest version 5.0.26S का मैं आज review करने वाला हूं इसको मैं आपको पूरा चीज़ बताऊंगा इसका installation process इसका क्या pros है क्या cons है सब कुछ मैं बताऊंगा इस वीडियो में तो बस इस वीडियो को पूरे अन तक देख किएगा skip मत कीज़ेगा तब आपको समझ में आजाएगा कि यह जो ROM है यह कैसा है डेली यूज के लिए है या नहीं और पहले मैं आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि इसमें इस ROM को flash करने के लिए आप कोई भी TWRP recovery कोई भी root कोई भी bootloader unlock की करने के जो अतनी एकदम official आप आप से OTA update की तरह भी कर सकते हैं इसे flash तो चलिए देखते हैं तो सबसे पहले मैं इस ROM की review कर लेता हूँ तो यहां देख लिए सबसे major जो change या improvement आया जो बीज में live button मिलता था EUI में वह यहां हट गया है कोई भी आप यहां पर यूज कर सकते हैं मैं तो अभी setting उस कर रहा हूँ आप कुछ भी यूज कर सकते हो तो live button यहां से हट गया है दुसरा मैं major improvement के बात करूं तो आप phone manager में आपको मिलता है एक app accelerator जिससे आप कोई भी आपको on कर देंगे मतलब की accelerate कर देंगे जिसलेंग मैं Amazon को कर ले रहा हूं तो Amazon करने के बाद यह Amazon आप जब भी खोलेंगा तो यह जल्ली खोलेगा लेकिन इसमें यह कि आपका this may increase battery range और device temperature तो आप समझ लेना है मैं अभी accelerator यूज नहीं कर रहा आपको चली दिखाता हूं about phone में तो about phone में देखिए जो model है LEX820 Android version 6.0.1 ही मिलता है आपको यह थूडी सी निरासा जनक वाली बात है कि आपको नहीं मिलता है कोई बात नहीं Android का security patch level आपको January 1 2017 का मिलता है जो कि काफी पुडाना है UI version आपको मिलता है 5.9.026S stable है दिखिए आपको तो यह था stable version और आप मैं दिखाऊं system update में भी तो यह UI 5.9 है एकदम latest version पर अभी तक UI का सबसे आदा latest version है lemax2 के लिए तो दो तीन यहीं improvement थे एक calculator में मुझे improvement मिला है तो जैसे आप कभी भी auto rotate करते होंगे तो rotate हो जाता होगा लेकिन इसमें आप यह बटन मिल गया है लवली का जो server उतना सही नहीं है इसलिए यह work नहीं करता है इसलिए मैं इसे यूज भी नहीं करता हूँ और recommend भी करूंगा कि आप भी use मत करना यह बस दे दिया गया इसी ट्रेल यह एक और नया feature है जिस लाइक मैं phone storage यूज करता हूँ जिस लाइक मैं DCIM को बहु इनर चेंज गैलरी में भी कुछ-कुछ अपडेट हुए है मतलब improvement UI में तो देख सकते हैं हर चीज में थोड़ा सा improvement message के interface में UI में आपको थोड़ा सा improvement I mean change design में UI के interface में आपको सब में थोड़ा बहुत मिल गया है यह सारी जो बात थी है तो इसकी अच्छाई थी अब मैं चलिए इसके बुड़ाई के बात करता हूँ तो बुड़ाई में आपको सबसे पहले जो Google Assistant आपको नहीं मिलता है Google Assistant आपको नहीं मिलता है इसमें मिलता तो है लेकिन आप Home button को प्रेस करके नहीं एकसेस कर सकते हो उसे तो उसको एकसेस करने के लिए आपको एक डाउनलोड करना हो तो मतलब वीजेट का हो लो एप नहीं Google Play पे जाना Google Play के जाने के बाद आप टाइप करना Google Assistant और सच कर लेना इसे 700KB की एप है एप नहीं यह वीजेट ही है तुरत डाउनलोड हो जाएगी डाउनलोडने के बाद इस्टॉल भी तुरत और मैं इसे जिसी ओपन करूँगा तो यह आपका फिर Google Assistant वक करेगा आप इसे यहां जहा दे रहा हूं आप लोग को दूसरी खराब चीज की में बात करूँ तो जब यह आप रॉम इस्टॉल करोगी तो आपको इसमें छे साथ चाइनीज ब्लॉट वेर एपस मिल जाएंगे जिसको आप रिमूब अनिस्टॉल नहीं कर सकते हो अगर आपका फोन रूटेट नहीं ह के लगवा 300 MB की एप है और वो एकदम यूजलेस है तो आपका स्टोडेज भी यूज कर लेता है और वो सब आटो स्टार्ट में आटोमेटिक ली रहते हैं तो आपका रैम भी कुछ यूज करते हैं तो वो एक खराब बात है जिसका कोई यूज नहीं है वो भी आपके बगस नहीं एक्स्ट्रा कोई भी बगस नहीं एकदम स्टेवल चलता है स्मूथ परफॉर्मेंस काफी अच्छी है बैटरी काफी अच्छी है इस में रॉम की कैमरा क्वालिटी काफी अच्छा है ओवरॉल मैं कहूं तो यह यूज का सबसे बेस्ट रॉम है अगर आप रू इसे इंस्टॉल कर सकते हैं इस्टॉल करने के लिए मैं आपको बताता हूं कैसे करना है तो सबसे पहले जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है उसे आपको जाना है क्लिक करना और डावलोड कर लेना वह फाइल वह फाइल डावलोड करने वाद आपको फाइल में जा कर देना है, save करने के बाद आपको जाने है sitting में, setting के बाद जाना है आपको system updates में, यहाँ पे आपको three dot icon में लेंगे, इसको click करने है local update पे click करना है, और यहाँ आपको कर देना है continue, continue करने बाद आपका phone होगा reboot, तकड़ी 11 10 मिंट लगेंगे और उसके बाद हो जाएगा अगर आप चाहती है कि यह रॉम यूज ना करूं मैं तो मैं आपको इंडियन वर्जन का भी लिंक दे दूंगा आप फिर से सेम प्रॉसेस दोहरा के इंडियन वर्जन में भी दुवारा जा सकते हो तो कोई जल्दी नहीं मतलब डर्टी फ्लैस नहीं क्लीन फ्लैस मतलब कि पहले अपना सिस्टर्म ड्यल्विक के जितना ही मी सब क्लियर सलने ठीड फ्लैस से और तब उसे फ्लैस कर देना तो यह आपका हो जाएगा ओवरॉल मैं देखाऊं तो यह जो यूई है यूई का काफी सही है मतलब इस टेवाल ह बएस लग Тबम डेली यूझ कर सकते हो इससे मैं भी यूझ कर रहा हूं इसे में अगरने से तो मैं अज चेंड चेंज करने वाला अपना रॉम फिर उस पर वीडियो बनाऊंगा मैं अपने चैनल पर टेकी सीवांस को सब्सक्राइब करना मेरा चैनल टेकी सीवांस है सर्च कर लेना लिंक तो मिल जागा डिस्क्रिप्शन में आपको आपको बस इस वीडियो में इतना ही ओवरल मैं आप कं स्ट्रॉम है यह तो आप इसे चाहो तो ट्राइब कर सकते हो बहुत ही असान है और अपने विव मुझे कमेंट में सेक्शन में बताओ कि आपको यह रॉम कैसा लगा और आसा करता हूं कि आपको यह वीडियो पशंद है और पसंद है जरूर से हिट कर देना लाइक बटन से जरूर से कर देना जिसके पास लिमेक्स हो और हां सब्सक्राइब जरूर से कर देना टेक्नोजी आइलेंड को भी और टेकी सीवांस को भी दोनों को ही जरूर से सब्सक्राइब कर देना आप तो दोस्तों फ्लाल के लिए इस वीडियो में इतना ही उमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए शेर कीजिए कोई भी सवाल हो तो नीचे कमने पूस सकते हैं और आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब